Hello all and welcome to Recognition IAS. Prelims examination को हुए लगभग लगभग 10 दिन हो चुके हैं और आप लोग अब तक अपने प्रीलिम्स के मार्क्स कैलकुलेट भी कर लिए होंगे और फ्री भी हो चुके होंगे। तो अब काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए कि आगे प्रिपरेशन कैसे करनी है, उसकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए और क्या कुछ कोर्सेज हम ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हम कर सकते हैं। इसी के बारे में हम लोग इस वीडियो में भी डिस्कशन करेंगे और आगे की स्ट्रैटेजी के बारे में भी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये क्वेश्चन उठता है कि प्रीलिम्स के बाद आखिर क्या, क्योंकि कई सारे आप लोगों में से ऐसे भी लोग होंगे जो फेल हो गए होंगे या फिर कुछ लोग होंगे जो पास भी हो गए होंगे, मतलब जिनके मार्क्स एक सेफ जोन में होंगे और कुछ लोगों के मार्क्स हो सकता है कि वो सेफ जोन में ना हो। चाहे आप फेल हुए हों चाहे आप पास हुए हों, दोनों ही लोगों को अभी फ़िलहाल ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि आखिर में हम क्या करें, क्या पढ़ें फ़िलहाल के लिए और कैसे पढ़ें। तो सबसे पहले एक बार अगर देख लिया जाए दोनों ही पर्सपेक्टिव से, सबसे पहले हम लोग फोकस करेंगे फील्ड स्टूडेंट्स की, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा डायरेक्शनलेस हो चुके होते हैं। तो आप लोगों के लिए अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये जो मंथ्स होते हैं ये सबसे ज़्यादा डिस्ट्रैक्टिंग होते हैं, क्योंकि इसमें डायरेक्शनलेस हो चुके होते हैं। क्योंकि नेक्स्ट प्रीलिम्स अब जून में होने वाला है, तो उसके लिए आप फरवरी ऑनवर्ड्स ही थोड़ा मोड़ा पढ़ाई करना शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले डायरेक्शनलेस हो चुके होते हैं और बहुत सी इधर उधर की चीज़ें पढ़ रहे होते हैं और आप ऑर्गेनाइज्ड वे में पढ़ाई नहीं कर रहे होते हैं। इसके अलावा जो दूसरे सेक्शन ऑफ the month होते हैं वो होते हैं फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून, जहां पर आपका एग्जाम ही आ जाएगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा आप इसमें एक फोकस्ड अप्रोच में पढ़ाई कर रहे होते हैं, लेकिन अगेन वो केवल और केवल प्रीलिम्स की ही पढ़ाई कर रहे होते हैं। लेकिन ये जो आपका मंथ का एक सेक्शन है, यहाँ पर आपको एक्चुअल में पढ़ाई करनी चाहिए मेंस की, क्योंकि यही वो टाइम होता है। एक ऐसी दिमाग में एक माइंड बना करके चलना चाहिए कि अगर हमें जब भी मेंस लिखने का मौका मिलेगा तो हमारे पास कोई चूक नहीं होनी चाहिए, हमें रुकना नहीं चाहिए ये मेंस। इसके लिए आपको प्रिपरेशन करके रखनी ही होगी, because prelims केवल और केवल स्टेप वन होती है। इस स्टेप वन के बाद आपको स्टेप टू भी क्रॉस करना होता है। तो अगर आप पहले स्टेप में फेल हो गए हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप स्टेप टू में भी फेल होंगे। इसके लिए आपको स्टेप टू पहले से ही काफ़ी स्ट्रॉन्ग करके रखना पड़ेगा। और स्टेप टू में आपके जो टॉपिक्स होते हैं जो प्रीलिम्स में नहीं होते हैं उसे स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका optional सब्जेक्ट। आपका जो भी optional सब्जेक्ट होता है बेसिकली वो इन्हीं फाइव मंथ्स में आपको स्ट्रॉन्ग, सुपर स्ट्रॉन्ग करके रखना होता है। इसके अलावा कुछ टॉपिक्स होते हैं जैसे आपका ethics, international relations, world history, society और भी कई सारे ऐसे टॉपिक्स होते हैं। ये मेजर टॉपिक हैं जहां पर आपको इन पाँच मंथ में इन सारे टॉपिक्स की पढ़ाई कर लेनी चाहिए।
बाकी आपके जो बचे हुए सब्जेक्ट्स होते हैं जैसे हिस्ट्री हो गई, geography हो गई, इकोनॉमिक्स हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, पॉलिटी हो गई या साइंस हो गई, ये वो टॉपिक होते हैं जिसको आप रेगुलर बेसिस पे पढ़ रहे होते हैं, चाहे वो आप प्रीलिम्स के लिए पढ़ रहे हो या फिर मेंस के लिए पढ़ रहे हो। तो जनरली क्या होता है कि इन सारे टॉपिक्स पे काफ़ी अच्छी पकड़ हो जाती है, लेकिन ये टॉपिक्स कहीं ना कहीं इग्नोर हो जाते हैं उनके लिए जो लोग फेल्ड हो चुके होते हैं प्रीलिम्स में। तो ये वो टाइम होता है जहाँ पर आपको इन सब चीज़ों की पढ़ाई करनी चाहिए और एक हमेशा एक ऑर्गेनाइज्ड मैनर में पढ़ाई करनी चाहिए। मतलब आपके पास एक शेड्यूल होना चाहिए आपका कि हमें इस मंथ में इतने दिनों में इतना सब्जेक्ट कंप्लीट कर लेना है, क्योंकि फरवरी से फिर आप स्टार्ट कर देंगे अपनी प्रीलिम्स के प्रिपरेशन और वो काफ़ी अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड वे में आप लोग करते ही हैं। तो इस समय चाहे वो आप फेल्ड हो या फिर पास हो रहे हो, आपको इन मंथ्स में, क्योंकि जनवरी में फिर आपका मेंस एग्जामिनेशन हो जाएगा और इसके लिए आपके पास जो तीन महीने का ये जो टाइम होता है नियरली 93 डेज़ की होती है। आप प्लान करिए 75 डेज़ की, 75 डेज़ की आपको प्लानिंग करनी होती है, क्योंकि बाकी जो टाइम होता है उसके लिए आपको रिवीजन करना ज़रूरी होता है। तो 75 डेज़ अगर आप प्लान बना करके चलना है तो 100% श्योरिटी के साथ तो खैर तो नहीं, लेकिन हाँ 100% तो नहीं, लेकिन हाँ 90% आप अपने आप को प्रिपेयर ज़रूर कर लेंगे। अब आगे आता है कि हम लोग पढ़ाई कैसे करें। तो देखिए ये मेन तीन सब्जेक्ट्स होते हैं, तीन टॉपिक्स होते हैं जिनको आपको स्ट्रॉन्ग करना होता है, चाहे आप प्रीलिम्स या फिर मेंस या फिर कोई भी आगे इंटरव्यू तक के लिए भी जा रहे हैं तो। तो आपको करंट अफेयर्स पे सबसे ज़्यादा पकड़ मजबूत करनी होती है। This is the number one important topic. Second होता है आपकी जो gs की बेसिक्स होती है और थर्ड होती है जो आपका optional होता है। बाकी जितनी भी चीज़ें होती हैं वो कहीं ना कहीं इन तीनों से ही रिलेटेड होती हैं। तो मेजरली यही तीन सेक्शन होते हैं जहां पर आपको पढ़ाई करनी होती है। करंट अफेयर्स जनरली क्या होता है, लोग लास्ट टाइम पे लास्ट के दो मंथ में ही केवल और केवल कंपाइलेशंस को देख रहे होते हैं और फिर अल्टीमेटली परेशान हो जाते हैं कि आखिर में क्या करना है। तो ये वो सेक्शन होता है जहां पर आपको हमेशा डेली आपको कंपाइलेशन तो ठीक है, लेकिन आपको अपने डेली भी नोट्स मेकिंग करनी चाहिए। This note should not be like आप एक एक चीज़ को लिख रहे हैं, नहीं, ये बुलेट पॉइंट्स में केवल होना चाहिए और ये बुलेट पॉइंट्स आपको देखते ही याद आ जाए, ऐसा कुछ होना चाहिए। अच्छी बात ये होगी अगर आप इसे टॉपिक वाइज बनाएंगे तो it will be much more better. Prelims के लिए अगर आप नोट्स मेकिंग करने की कोशिश कर रहे हैं तो this is impossible task. Prelims के लिए कभी भी आप नोट्स मेकिंग करंट अफेयर्स की नहीं कर पाएंगे। मेंस के लिए बिल्कुल कर सकते हैं आप, मेंस की एकदम करनी भी चाहिए, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि कई सारे न्यूज़पेपर के टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो किसी भी कंपाइलेशन में कवर नहीं हो पाते हैं और वहाँ पर केवल आपकी नोट्स ही ज़्यादा काम में आती है। लेकिन अगर आप प्रीलिम्स के लिए भी, जैसा कि इस बार के पेपर में आप लोगों ने देखा होगा, कई सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जिसको कि कवर नहीं किया गया था कंपाइलेशंस में, और ये वो होते हैं जहां पर आप अपनी नोट्स मेकिंग कर सकते हैं, जहां पर आपको थोड़ी रिसर्च करने की भी ज़रूरत पड़ सकती है, कई सारे रिपोर्ट भी पढ़ने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो this will be very important step अगर आप इन चीज़ों को कंप्लीट कर रहे हैं तो। gs बेसिक्स वन बाई थर्ड सेक्शन होता है और ये मैं कहूँगा कि अगेन काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जहाँ पर आपको कम मेहनत में ज़्यादा आउटकम मिल जाएगा। कम मेहनत का मतलब ये कि आपने ऑलरेडी प्रीलिम्स में मैक्सिमम चीज़ों को कवर कर रखा है, अब आपको वापस से इसे करने की ज़रूरत नहीं है, केवल आप यहाँ पर अपनी क्वेश्चन प्रैक्टिस को कर लीजिए यहाँ पर और जितनी डाउट्स होंगे केवल उनको ही क्लियर कर लीजिए, this will be sufficient. Optional subject ऐसा होता है जो कहीं ना कहीं सबके लिए एक खतरे की घंटी होती है और इस खतरे की घंटी के लिए आपको उतना ही अच्छा एक शेड्यूल तैयार करना होगा अपने आप के लिए। तो ये वो तीन सेक्शंस होते हैं जहां पर आपको काम करने की ज़रूरत पड़ती है। इसके अलावा देखिए, कई लोग डिमांड कर रहे थे, पूछ रहे थे स्टडी मटेरियल के लिए, तो the study material subscription based पे है and the fee is 2500। तो इसमें आप लोग ईमेल करके अपने जो भी डाउट्स होंगे वो पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप मत करिए, व्हाट्सएप में प्रॉब्लम ये होती है this is very informal mode और ये कई बार इग्नोर हो जाता है, तो ईमेल रहेगी तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप Test Series को भी ज्वाइन कर सकते हैं and this will be very good, क्योंकि यहाँ पर सेक्शनल Test Series भी है और आपको एक टाइम बाउंड मैनर में चीज़ें कंप्लीट करने के लिए मौका मिल जाता है। तो आप इसे ज्वाइन करके अपने हिसाब से अपना एक शेड्यूल बना करके आप इसे दे सकते हैं, Test Series अटेम्प्ट कर सकते हैं, आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी हो जाएगी। The better will be कि यहाँ पर आप एक टाइम बाउंड मैनर में पढ़ाई कर सकेंगे। बाकी gs की मेंस की Test Series भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी 10 टेस्ट हैं and each will be for paper 1, paper 2, paper 3, paper 4। सबके लिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है उसके लिए दो दो टेस्ट हैं और बाकी के लिए सिंगल टेस्ट है। इसके अलावा इसकी डिटेल आपको ईमेल करने पर मिल जाएगी। बाकी अगर डिटेल्स अबाउट द Classes के बारे में बात करें तो देखिए फिलहाल अभी भी एजुकेशन सेक्टर के लिए लॉकडाउन ही है। तो फिलहाल क्लासरूम प्रोग्राम के बारे में अगर देखें तो क्लासरूम प्रोग्राम फिलहाल के लिए अभी शट डाउन रहेगी। अभी यहाँ पर जब तक कोई कॉन्क्रीट गवर्नमेंट या एडमिनिस्ट्रेटिव नॉर्म नहीं आएंगे तब तक क्लासरूम प्रोग्राम शट डाउन रहेगी। जितने भी प्रोग्राम रहेंगे वो सारे ऑनलाइन मोड में ही चलेंगे। तो फिलहाल ऑनलाइन मोड में ही सारे प्रोग्राम्स को लॉन्च किया जाएगा, देखा जाएगा और उसे भी पढ़ाई करने की कोशिश की जाएगी। इसके अलावा देखिए geography optional के जितने भी लोग हैं उनके लिए फ़िलहाल पेपर 2 रुका हुआ है। पेपर 2 को हम लोग मोस्ट प्रॉब्ली आज से या फिर 100% कल से हम लोग स्टार्ट कर देंगे। क्लास आपको हमेशा 8 पीएम पे मिलनी शुरू हो जाएगी। यहाँ पर जो लोग geography optional के हैं उन लोगों ने देखा होगा कि पेपर 2 के कुछ टॉपिक्स और पेपर 1 की फिजिकल geography ये दोनों के दोनों अभी डिस्कस नहीं हुई है। इनको पैरेलली चलेंगे, मतलब कि आपको पर डे 2 वीडियोस मिलेंगी। एक वीडियो आपकी पेपर 2 से रिलेटेड रहेगी और दूसरी वीडियो आपकी पेपर 1 से रिलेटेड रहेगी, ताकि जल्दी से जल्दी इसको 15 डेज से 20 डेज में इसे कंप्लीट कर लिया जाए, ताकि एक बेटर प्रिपरेशन आपको मिल जाए। तो जितने भी टॉपिक्स हैं आप लोग उसे डिवाइड कर लीजिए 75 डेज में और फिर अकॉर्डिंगली आप उसे प्रिपेयर करते रहिए। इसके अलावा इंपॉर्टेंट स्टेप होगा कि अगर आप पास्ट ईयर के क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, this will be very important, क्योंकि यही अल्टीमेटली आपको एक डिसाइडिंग रोल प्ले कर रहा होगा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखिए एडवांस geography कोर्स भी लॉन्च की जा रही है। इस एडवांस geography कोर्स का मतलब ये होता है कि देखिए बेसिक जितनी भी geography है जिसमें सिलेबस कवर करना है वो सिलेबस पूरी तरीके से कवर किया गया है, जो ऑलरेडी वीडियोस पब्लिश की जा चुकी हैं। इसके अलावा एक और एडवांस geography कोर्स रहेगा and this will be kind of a revisionary module. ये एक रिविजनरी मॉड्यूल रहेगी जहां पर एक टाइम बाउंड मैनर में आपका बेसिक रिवीजन भी करवाया जाएगा। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जैसे रूपा मेड सिंपल या फिर खुल्लर या और भी जो बुक्स हैं, सुदीप्ता अधिकारी या जितनी भी बुक्स हैं उनको भी डिस्कस किया जाएगा, not word by word but topic by topic. जो भी टॉपिक्स रहेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, उन सारे टॉपिक्स को भी डिस्कस किया जाएगा। इसमें हमारा मेन फोकस रहेगा फिजिकल geography की ओर, क्योंकि फिजिकल geography में ही कई सारे ऐसे टर्म्स आ जाते हैं जो कहीं ना कहीं हमारे लिए एक प्रॉब्लमेटिक बने होते हैं। यहाँ पर हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जैसे थॉर्नबरी या फिर रूपा मेड सिंपल या कुछ और भी फिजिकल geography की बुक्स को एक्सप्लोर करेंगे और उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम लोग पढ़ाई करने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा करंट अफेयर्स के भी टॉपिक्स को उठाया जाएगा, डिस्कस किया जाएगा इस पूरे मॉड्यूल में, और ये केवल और केवल फिजिकल नहीं बल्कि ह्यूमन और पेपर टू से भी रिलेटेड रहेगा, ताकि आपको एग्जाम में किसी कोई दिक्कत ना आने पाए, आप हर एक टॉपिक से जानते हैं, हर एक टॉपिक के बारे में आपको जो है नॉलेज रहे। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी कराई जाएगी ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग बेटर हो, हॉलिस्टिक हो और आप एक आंसर राइटिंग इन्वायरमेंट में रहें, ताकि जब आप एग्जाम देने जाएं तो कहीं से भी कोई भी अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी आता है तो आप उसको भी लिखने की हालत में रहें। यहाँ पर 100 प्लस क्वेश्चंस डिस्कस किए जाएंगे और वन टू वन इंटरेक्शन रहेगा, जैसा कि जो Test Series वाले स्टूडेंट होंगे उनको पता ही होगा वन बाय वन इंटरेक्शन किस तरीके से फीडबैक दिया जाता है, जिससे कि आपको एक इंप्रूवमेंट का स्कोप मिल जाए हर एक क्वेश्चन में और हर एक टॉपिक में जहां पर भी आप दिक्कत आपको फेस हो रही है। इसकी फ़ी ट्रिपल नाइन रहेगी, थाउजेंड रुपीज़। एंड, uh, यहाँ पर आपको विदाउट पीडीएफ रहेगा, मतलब अगर आप नोट्स मेकिंग खुद से कर रहे हैं तो इट विल बी बेटर और the fee will be nine hundred ninety nine. लेकिन जिनको पीडीएफ और स्टडी मटेरियल भी चाहिए, जो कि हम लोग यहाँ पर दिखा रहे होंगे या हैंड रिटन होंगी या जितने भी मटेरियल्स होंगे, उसके लिए आपको थ्री थाउजेंड की फ़ी है, जहाँ पर आपको पीडीएफ मटेरियल सब कुछ ही दिया जाएगा। जितने भी पीडीएफ होंगे वो आपको ईमेल आईडी के थ्रू दिए जाएंगे, ईमेल से दिए जाएंगे, और जो क्लास इसकी रहेगी वो एक सेपरेट प्लेटफॉर्म पे हो रही होगी, वो अलग से प्राइवेट रहेगी। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप ईमेल कर सकते हैं। Email is a very good option और ईमेल ही आप किया करिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और हमारे लिए भी बेटर होता है। इसके अलावा Telegram चैनल की भी लिंक दी गई है, geography के लिए अलग Telegram चैनल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। साथ ही साथ जो gs की भी Telegram चैनल है वो भी अलग से दिया गया है और ये आपको सेपरेटली दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बाकी आप Facebook के पेज को भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी कुछ मटेरियल्स लॉन्च किए जाते हैं। तो फिलहाल के लिए आज इतना ही, बाकी हम लोग मिलेंगे अपने geography मॉड्यूल के साथ में, और साथ ही साथ जो gs के मॉड्यूल्स हैं उनके लिए भी आप ईमेल आईडी पर ईमेल करके पता कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपने नए मॉड्यूल्स के साथ। Till then good bye and thank you so much.